तो विद्यार्थियों, अब हम यहाँ पे जो है प्राणी संसाधन के बारे में जानेंगे। तो वन्य जीवों के जो है कुछ चित्र यहाँ पे आपको बताए गए हैं, जो कि हमें गुजरात के जंगलों में देखने को मिलते हैं। तो अब हम उनके बारे में यहाँ पे जानकारी प्राप्त करेंगे कि गुजरात में जो है जंगलों में से व्याप्त विस्तार कम है, परंतु ये जंगल विविध प्रकार के वन्य प्राणियों तथा पक्षियों से समृद्ध है। गुजरात के जंगलों में सिंह, तोता, चीता, हरण, चिंबल, साबर, नीलगाय, बारहसिंगा, जंगली सुअर, रीछ, घुड़खर, काला हिरण, चिंकारा, सांभर जैसे वन्य प्राणी देखने को मिलते हैं। तथा सुरखाब सुरखाब, गिद्ध, सारस, चील, उल्लू, कुंज, बटेर, तितर, मोर, तोता जैसे पक्षी पाए जाते हैं। सिंह और घुड़खर जैसे प्राणी तो समग्र भारत में सिर्फ़ एक गुजरात में ही पाए जाते हैं। पूरे एशिया में मात्र सासन गिर के जंगलों में ही सिंह पाए जाते हैं। इस जंगल में रहने वाले प्राणी, प्राणीवासियों के लिए आकर्षण का केंद्र बने हुए हैं। तो यहाँ पे हमें बताया है कि गुजरात में जो है जंगलों का विस्तार कम है, परंतु जितना विस्तार है वहाँ पे जो है हमें कई प्रकार के वन्य प्राणी तथा पक्षी देखने को मिलते हैं। और गुजरात के जो वन है वह इन प्राणियों और पक्षियों से समृद्ध है, जिसमें हमें कई प्रकार के जो है यहाँ पे प्राणी, वन्य प्राणी देखने को मिलते हैं जो कि वन में रहते हैं और कई प्रकार के पक्षी भी देखने को मिलते हैं। उसमें जो है सिंह और घुड़खर तो पूरे भारत में जो है सिर्फ़ गुजरात के सासन गिर के जंगल में ही देखने को मिलते हैं और सिंह जो है वह सासन गिर में देखने को मिलते हैं पूरे एशिया में। तो इस तरह से जंगल में रहने वाले प्राणीवासियों के लिए जो है यह एक आकर्षण का केंद्र बने हुए हैं। अब हम इसमें आगे जानेंगे अभ्यारण्य। तो एक ऐसा विस्तार कि जहाँ पशु पक्षी निर्भयता से रह सकते हैं, उनका संरक्षण और संवर्धन हो सकता है तथा जहाँ शिकार पर प्रतिबंध हो उसे अभ्यारण्य कहते हैं। अभ्यारण्यों में मनुष्य के घूमने तथा पालतू पशुओं को चराने पर कोई प्रतिबंध नहीं है, पर प्राणियों के शिकार पर प्रतिबंध है। तो यहाँ पे हमें बताया कि अभ्यारण्य एक ऐसा विस्तार है कि जहाँ पर सभी पशु पक्षी जो है बिना किसी डर के जो है निर्भयता से रह सकते हैं और उनका संरक्षण तथा संवर्धन होता है और जहाँ पर जो शिकार करना प्रतिबंध होता है उसे अभ्यारण्य हम कहते हैं। और अभ्यारण्य में जो है मनुष्य को घूमने फिरने तथा पशुओं को चराने पर कोई प्रतिबंध नहीं है, परंतु वहाँ पर जो प्राणियों का शिकार करना इस बात पर प्रतिबंध है। अब हम उसमें यहाँ पे आगे जानेंगे तो गुजरात में जहाँ पे अभ्यारण्य है वह आपको इस नक्शे में बताया गया है। तो यहाँ पे अब हम जानेंगे कि अहमदाबाद के, अहमदाबाद और सुरेंद्रनगर ज़िले की सीमा पर आए हुए नल सरोवर में स्थलांतरण करने वाले यानी पक्षियों के लिए पक्षी अभ्यारण्य स्थित है। तो यहाँ पे हमें बताया है कि यह अहमदाबाद और सुरेंद्रनगर ज़िले में आए हुए जो नल सरोवर है वहाँ पर स्थलांतरण करने वाले जो है यानी कि एक जगह से दूसरी जगह पर जाने वाले पक्षियों के लिए जो है पक्षी अभ्यारण्य भी स्थित है।
और कच्छ के छोटे मरुस्थल में घुड़खर, नीलगाय, चिंगारा, भालू और नारायण सरोवर विस्तार में चिंकारा एक अभ्यारण्य और कच्छ के घोराड़ अभ्यारण्य में घोराड़ चिंकारा अभ्यारण्य आया हुआ है। तो यहाँ पे हमें बताया गया है कि कच्छ के छोटे मरुस्थल में जो है घुड़खर, नीलगाय, चिंगारा, भालू और नारायण सरोवर विस्तार में जो है एक घुड़ एक अभ्यारण्य और कच्छ के घोराड़ अभ्यारण्य में भी घोराड़ चिंकारा अभ्यारण्य आया हुआ है। बनासकांठा में जैसोर रीछ का अभ्यारण्य और बल, बलाराम तथा अंबाजी रीछ नीलगाय का अभ्यारण्य जो है वह भी हमें देखने को मिलता है। डांग ज़िले में बाघ और साबर के लिए जो है बर्डीपाड़ा का अभ्यारण्य बना हुआ है। नर्मदा ज़िले में डेडियापाड़ा के रीछ में रीछ अभ्यारण्य स्थित है। जामनगर ज़िले में जो है खिजड़िया और गागा अभ्यारण्य पक्षियों के लिए आया हुआ है। दाहोद ज़िले में जो है रतन महल रीछ अभ्यारण्य जाना जाता है। अमरेली ज़िले में जो सिंह, चीता तथा चिंकारा के लिए प्राणियों अभ्यारण्य स्थापित है। तो इस तरह से यहाँ पे हमें बताया कि गुजरात में जो है पशु पक्षियों के लिए जो है अभ्यारण्य वगैरह स्थित। तो यहाँ पे हमें बताया कि राजकोट ज़िले में जो है नीलगाय और चिंकारा के लिए रामपुरा अभ्यारण्य तथा जो है आया हुआ है और हिंगोलगढ़ के पास जो है नीलगाय का अभ्यारण्य आया हुआ है। पंचमहाल के जाम्बूघोड़ा में रीछ, लकड़बग्घा तथा चीतों का अभ्यारण्य है। मेहसाणा ज़िले के थोल स्थल पर विविध पशु पक्षी अभ्यारण्य खोला गया है। सिंह भारत में सिर्फ़ शासन गिर में देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे हमें बताया गया है कि इस प्रकार से जो है इस विविध पशु पक्षी और प्राणियों के लिए जो है अलग अलग स्थलों पर जो है अभ्यारण्य वगैरह स्थित किए गए हैं। अब हम यहाँ पे जो है राष्ट्रीय उद्यान के बारे में जानेंगे। तो राष्ट्रीय उद्यान क्या है? राष्ट्रीय उद्यान यह जो है वन्य जीवन और प्राकृतिक सौंदर्य की सुरक्षा के लिए जो है एक सुरक्षित विस्तार है, जहाँ पे जो है पालतू प्राणियों के चारे तथा प्रवासियों के घूमने फिरने पर संपूर्ण प्रतिबंध है। तो इस तरह से यहाँ पे हमें बताया गया कि राष्ट्रीय उद्यान जो है यह वन्य जीव और प्राकृतिक सौंदर्य की सुरक्षा के लिए एक सुरक्षित विस्तार है, जहाँ पर पालतू प्राणियों के चारे तथा प्रवासी जो होते हैं उनके घूमने फिरने पर यहाँ पर जो है संपूर्ण रूप से प्रतिबंध होता है। तो यह कहाँ कहाँ पर है उसके बारे में बताया गया है कि कौन से ज़िले में आया हुआ है, राष्ट्रीय उद्यान का नाम क्या है, वह कितने विस्तार वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और जो है वहाँ पे मुख्य वन्य प्राणी कौन से देखने को मिलते हैं। तो जूनागढ़ ज़िले में है गिर राष्ट्रीय उद्यान जो कि दो सौ अट्ठावन पॉइंट इकहत्तर किलोमीटर में फैला हुआ है और सिंह, चीता, चीतल, लकड़बग्घा, सांभर, नीलगाय जैसे जो है यहाँ पे वन्य प्राणी देखने को मिलते हैं। उसके बाद हमें बताया कि जामनगर ज़िले में आया हुआ है और यह समुद्री राष्ट्रीय उद्यान है जो कि एक सौ बासठ पॉइंट उनासी जो किलोमीटर है वहाँ पे फैला हुआ है।
और समुद्री जीव सृष्टि, ऑक्टोपस, समुद्री जहाज़, डॉल्फिन, कालो मछली वगैरह जो है यहाँ पे हमें देखने को मिलती है। उसके बाद बताया गया कि वलसाड़ ज़िले में आया हुआ है वांसदा राष्ट्रीय उद्यान, जो कि तेईस पॉइंट निन्यानवे वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और यह जो है चीता, चित्तल और बारहसिंगा जो है वहाँ हमें वहाँ पे इस प्रकार के प्राणी देखने को मिलते हैं। उसके बाद में है कि भावनगर ज़िले में आया हुआ है वेलावदर काला हिरण राष्ट्रीय उद्यान, जो कि जो है चौंतीस पॉइंट तिरपन किलोमीटर में फैला हुआ है और यह जो है काला हिरण, तेंदुआ, खरमोर, नीलगाय जैसे प्राणी हमें देखने को मिलते हैं। उसके बाद में अब हम आगे जो है यहाँ पे खनिज संसाधन के बारे में जानेंगे। तो खनिज संसाधन क्या है? तो खनिज जो है गुजरात खनिजों के मामले में एक समृद्ध राज्य है। गुजरात में से प्राप्त खनिजों ने राज्य के तेज और विकास का बहुत बड़ा योगदान दिया है। गुजरात में से प्राप्त खनिजों में चूने का पत्थर, चीनी मिट्टी और जो है डोला बॉक्साइट, फ्लोरस्पार, जिप्सम, अकीक, कैल्साइट, लिग्नाइट, सिलिका, तांबा, जस्ता, सीसा, मैग्नीज और जो है खनिज तेल, प्राकृतिक गैस जैसे विविध खनिजों का समावेश होता है। तो यहाँ पे हमें बताया कि खनिज जो है उसके मामले में गुजरात एक समृद्ध राज्य है और यहाँ पर जो है इस राज्य ने जो है तेज और विकास में जो है काफ़ी योगदान जो है खनिज संसाधन का रहा हुआ है, जिसमें कि जो है यहाँ पे हमें किस प्रकार के खनिज प्राप्त होते हैं उनके बारे में बताया गया है, जैसे कि चूने का पत्थर, जो चीनी मिट्टी है वह, कैल्साइट, लिग्नाइट, सिलिका, तांबा वगैरह, प्राकृतिक गैस जैसी जो खनिज है वह हमें प्राप्त होती है। तो यहाँ पे इस नक्शे में आपको जो है गुजरात का खनिज जो है वह कहाँ से कौन कौन सा प्राप्त होता है उसके बारे में बताया गया है। तब हमें यहाँ पे बताया गया है कि खनिज का नाम कौन सा है और उस खनिज का जो है कहाँ से हमें प्राप्त होता है और उसका उपयोग क्या है। तो खनिज का नाम है चीनी मिट्टी, जो कि खनिज प्राप्त करने वाले राज्य जहाँ पे ये प्राप्त होता है वह है साबरकांठा, मेहसाणा, सूरत और पंचमहाल में हमें चीनी मिट्टी प्राप्त होती है। और इसका उपयोग जो है कागज़ बनाने में, कपड़ा, कीटनाशक दवाएं, सौंदर्य प्रसाधन, सीमेंट जैसे जो है उद्योगों में इसका उपयोग होता है। उसके बाद हमें बताया गया कि फ्लोरस्पार जो है वह वडोदरा, भरूच में से प्राप्त होता है। धातु को पिघलाने के लिए फ्लोरस्पार का उपयोग होता है और पूरे एशिया में यह जो है हमें केवल गुजरात से ही प्राप्त होता है। तो इस तरह से यहाँ पे हमें यहाँ पे अलग अलग बताए गए हैं कि चूने का पत्थर जो है जूनागढ़, जामनगर, कच्छ, खेड़ा, अमरेली, बनासकांठा, भरूच, सूरत, पंचमहल, साबरकांठा और भावनगर से प्राप्त होता है। और इसका उपयोग जो है सीमेंट, लोहा, पोलाद, सोडाइट, साबुन, कागज, रंग, शुद्धि, चीनी शुद्धिकरण जैसे उद्योगों में इसका उपयोग होता है।
उसके बाद यहाँ पे हमें बताया गया है कि बॉक्साइट जो है वह कच्छ, जामनगर, जूनागढ़, अमरेली, वलसाड़, खेड़ा, साबरकांठा, पंचमहल, भावनगर, बनासकांठा से प्राप्त होता है और एल्यूमिनियम आधारित कारखानों में जो है बॉक्साइट का उपयोग होता है। उसके बाद यहाँ पे हमें बताया गया है कि डोलोमाइट जो कि जो है हमें यहाँ पे वडोदरा, अमरेली, बनासकांठा, भरूच, साबरकांठा और नर्मदा से प्राप्त होता है। कांच, स्टील और खाद, मोज़ेक टाइल्स, पानी के शुद्धिकरण में इसका उपयोग होता है। फिर है चिरोड़ी जो कि जामनगर, जूनागढ़, कच्छ, अमरेली से प्राप्त होता है। रासायनिक खाद जो है उसमें कांच, रंग, जंतुनाशक बनाने में जो है कारखानों में इसका उपयोग होता है। उसके बाद बताया गया है कि अकीक तो यह जो है हमें भरूच और कच्छ, भावनगर, खंभात से प्राप्त होता है। सौंदर्य की वस्तुएँ जो है बनाने में इसका उपयोग होता है। फिर है लिग्नाइट जो कि कच्छ, भरूच, मेहसाणा, भावनगर, सूरत से प्राप्त होता है और ताप विद्युत के उत्पादन में और जो है रसायन के उत्पादन में इसका उपयोग होता है। उसके बाद यहाँ पे हमें बताया गया है कि ग्रेफाइट जो है वह वडोदरा, पंचमहल और दाहोद से प्राप्त होता है। थर्मोकोल, पेंसिल, स्फोटक पदार्थ, सूखी बैटरी जैसी वस्तुओं को बनाने में इसका उपयोग होता है। फिर आगे हमें बताया गया है कि सीसा, जस्ता और तांबा जो यह हमें बनासकांठा से प्राप्त होता है। इसका उपयोग जो है तांबा का उपयोग बिजली के बनावट, बिजली के तार की बनावट तथा बर्तन और सोने के गहने बनाने में होता है। शीशे का उपयोग जो है स्टोरेज बैटरी और जिंक की ऑक्साइड की बनावट में होता है। फिर जस्ता का जो उपयोग है वह गैल्वेनाइज में पतरा में जो है डोल बनाने के लिए और बर्तन बनाने में इसका उपयोग होता है। फिर हमें बताया गया है कि खनिज तेल और प्राकृतिक गैस जो है वह हमें अहमदाबाद, खेड़ा, भरूच, गांधीनगर, मेहसाणा, सूरत और वडोदरा से प्राप्त होता है। और इसका जो उपयोग है डीजल, पेट्रोल, नेफ्था, केरोसिन, रंग, डामर, कृत्रिम रेशे, पेट्रोलियम गैस जैसे उद्योगों में उपयोग में आता है। तो इस तरह से यहाँ पे हमें खनिज संसाधन के बारे में बताया गया है। तो यहाँ पे अब हमें बताया गया है कि प्राकृतिक संसाधनों का जतन और जो है उसका विवेकपूर्ण उपयोग करना चाहिए। तो उसको जो है किस तरह से उसका जतन करना चाहिए और विवेकपूर्ण उपयोग करना, उसके बारे में बताया गया है। प्राकृतिक संसाधन प्रकृति की अमूल्य भेंट है, किसी भी तरह से उसका दुरुपयोग नहीं करना चाहिए। लंबे समय तक संसाधनों का उपयोग करने के लिए उन्हें सही तरह से उपयोग में लाना ही उत्तम मार्ग है। तो यहाँ पे हमें बताया गया है कि प्राकृतिक जो यह संसाधन है यह हमें प्रकृति से प्राप्त हुई एक अमूल्य भेंट है, इसका दुरुपयोग नहीं करना चाहिए। जितनी आवश्यकता हो उतनी मात्रा में उपयोग में लाना यही उत्तम रास्ता है। फिर जलाशयों को जो है प्रदूषण से बचाना चाहिए, कम प्रदूषण हो इस प्रकार की सुविधाएँ की जानी चाहिए। अभ्यारण्य को प्रदूषण से बचाना चाहिए।
वन्य जीवों पर होने वाले अत्याचार तथा शिकार की प्रवृत्ति को रोकने के लिए कानून का सही और चुस्त ढंग से अमल करना चाहिए। वन्य जीवों का रक्षण और संवर्धन हो ऐसे प्रयत्न करने चाहिए। तो इस तरह से यहाँ पे हमें बताया गया है कि वन्य जीवों पर जो होते हैं अत्याचार, शिकार वगैरह किया जाता है, उन प्रवृत्तियों को रोकने के लिए कानूनी कार्यवाही जो है वह जो है होनी चाहिए, चुस्त ढंग से उसका अमल होना चाहिए और वन्य जीवों का रक्षण हो, उसका संवर्धन हो, ऐसे प्रयत्न करने चाहिए। तो इस तरह से विद्यार्थियों हमारा यह पाठ यहाँ पे समाप्त होता है। आपको यह जो है स्वाध्याय दिया गया है जो कि नोटबुक में लिखना है। तो इस प्रकार से यहाँ पे यह स्वाध्याय जो है हमारा पूरा होता है। धन्यवाद।